तो आज हम लोग study करने जा रहे हैं मुल्टिपल्स के बारे में Factors के बारे में हम नेकल पड़ा था हमने देखा था Factors हम कैसे निकालते थे तो आज हमने multiples निकालने तो甜 Χो's basic multiples जो है वो होते क्या हैं यहाँ पर देखो multiples की definition में लिखी है यह जो है過去 यह क्या होते हैं यह product होते हैं जब हम इनको किसी number के साथ multiply करते हैं multiply करने के बाद मतलब एक number को multiply करने के बाद accounting number के साथ multiply करने से जो कुछ नए चीज हमारे पास मिलती है एक type का table आप इसको बोल सकते हैं तो उसको हम कहते हैं Multiple ठीक है जैसे हम multiply करेंगे counting number तो देखे यहां पर लिखा है 1, 2, 3, 4, etc इसमें कुछ भी आ जाएगा आपका और यहां पर मैं आपके लिए एक example ले रहा हूँ example में लिखता हूँ मैं कि write multiples of four मतलब आपको 4 के multiples लिखने हैं तो 4 के multiples हम कैसे लिख सकते हैं जी तो देखो solution मैंने अभी बताया आपको कि multiples जो हैं वो होते क्या हैं वो होते हैं जब आप किसी एक number को जैसे ये 4 है ना तो 4 के multiple लिखने तो इसको counting number के साथ multiply करते जाओ तो जो जो answer आता जाएगा वो हमारे multiples रहेंगे तो जैसे देखो 4 को अगर हम लोग 1 के साथ करेंगे तो 4 आएगा 4 को हम 2 के साथ करेंगे तो 8 आएगा 4 को अगर हम लोग 3 के साथ करेंगे तो 12 आएगा 4 को अगर हम 4 के साथ करेंगे तो 16 आएगा तो देखो हमने क्या किया इस four को जिसके multiples निकालने होंगे ना जो question में आपका दिया होगा कि इसके multiples निकालो तो उसको हमने किसके साथ one, two, three, four आगे चलते जाएंगे जहां तक आपकी मरजी होगी चलते जाएंगे और इसको multiply करने के बाद जो यहां पे answer जो आएगा यह रहता हमारा multiples मतलब is equal to के अगली साइड में जो भी आपके answer आ रहे हैं वो होंगे multiples और इसको लिखोगे कैसे आप आपने ऐसे नहीं लिखना है आप इसको simplified तरीके मतलब बड़े आराम से solution कर ऐसे करके ऐसे करके solution करेंगे और हम यहां पे आगे लिखेंगे कि multiples of 4 are तो देखो जी 4 के multiples के होंगे तो 4 1 0 4, 4 2 0 8, 4 3 0 12, 4 4 0 16, 4 5 0 20 and so on so on मतलब आगे आगे चलता जाए का क्योंकि table तो कभी खतम नहीं न होते तो बस इतनी सी कहानी है multiples की ऐसे ही आपको सारे के सारे multiples लिखने हैं और definition आपके लिए यह लिखी है मैंने यहां पे कि these are the products which we get when multiply with counting number example 1, 2, 3, 4, etc मतलब इन counting number के साथ multiply करेंगे तो निकल जाएगा अभी मैं आपके लिए क्या करूँगा text book से solution जो भी वहां पे question दिया होगा उसके solutions में आपको दिखाता हूँ आपको कैसे लिखने हैं वो so यह रहा आपका class 5th exercise 4a page number 136 ठीक है book के ओपर देखो ऐसा जैसा यहां पे होगा तो इस book से question number 1 हम लोग कर रहे हैं कि write first five multiples of the following मतलब नीचे यह जो number दिये गया है na A, B, C, D part करके इनके आपको five multiples लिखने हैं अब देखो कितने multiples लिखने हैं five मतलब आपको table लिखना है लेकिन कहां तक का लिखना है तो A part है तो देखो jी A part का solution कि आएगा 7 के multiples लिखने हैं तो इसको हम लिखेंगे multiples of 7 are तो देखो jी 7 के multiples क्या होते हैं मतलब यहां से table पढ़ना आपको 7 1 0, 7, 7 2 0 14, 7 3 0 twenty one seven four zero twenty eight और five तक करने तो end लगाएंगे last के साथ और seven five zero thirty five और ये रहेगा आपका answer simple है अब देखे b part, b part में क्या लिखा है जी b part में लिखा है 18 तो आपको 18 के 5 multiples लिखने हैं तो solution में हम कैसे लिखेंगे इसको हम लिखेंगे multiples multiples of 18 sorry इदर पीछे five लिख लेना ठीक है पहले पांच लिख रहें न हम लोग तो यहाँ पर लिख लेना first five first five multiples first five multiples of 18 are तो क्या होंगे जी 18 के multiple पढ़ो जी 18 का table 18 one zero 18, 18 two zero, thirty six 18 three zero, fifty four 18 four zero, seventy two and 18 five zero, ninety तो यह हो गया जी आपका final answer ठीक है वैसे यहाँ पर देखिए अब c part है c part में क्या बोला है c part में बोला है जी आप multiples लिखे 21 के तो देखो यहाँ पर भी solution में हम ऐसा लिखेंगे कि first five multiples first five multiples of 21 are तो 21 के पहले पांच multiples के होंगे पढ़िए जी table 21 one zero twenty one twenty one two zero forty two twenty one three zero sixty three twenty one four zero eighty four and twenty one five zero one hundred and five ठीक है तो अगर आपको table जबानी नहीं आएगा तो आप side में table लिखना तो आपको आता है ना तो आप side में table लिखके कर सकते हैं अब देखे d वाला है 23 तो यह मैं आपके लिए इसका solution जो है मैं आपके लिए home work में छोड़ रहा हूँ और उसके बाद e वाला है 25 और इसका भी मैं आपको home work में दे रहा हूँ यह अगर नहीं निकलेगा तो आप मेरे को comment करके बताईएगा ठीक है मैं आपको यह वाले भी सिखा दूँगा दिखा दूँगा थैंक यू